तो दोस्तों क्या आप एक 4K smart TV लेना चाहते हैं, लेकिन कौन सा परचेस करें, किस ब्रांड का परचेस करें, ये समझ में नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं आप सभी को बताता हूँ top 5 best 43 inch 4K smart LED TV जो आपको अंडर 25000 के प्राइस पे देखने को मिलेंगे। और दोस्तों आज के लिस्ट में जितने भी स्मार्ट टीवी बता रहा हूँ इसमें आपको एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी और गूगल स्मार्ट टीवी दोनों तरह के देखने को मिलेंगे। अब गूगल टीवी में ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता दोस्तों, जो एंड्रॉयड टीवी है इसका अपग्रेड वर्जन समझ सकते हैं जो गूगल टीवी होता है। सिर्फ यहाँ पे एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है एंड्रॉयड टीवी में, और गूगल टीवी में आपको गूगल ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है, बस इतना डिफरेंस है। और दोनों गूगल की तरफ से ही आते हैं। और उसी साथ में इन सारे स्मार्ट टीवी में जो फीचर देखने को मिलेंगे वो भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएंगे, जिसमें 43 इंच की 4K ultra HD HDR ten plus certified display है, 6.5 मिली सेकेंड का response time, quad core processor, two G B RAM, sixteen G B तक का स्टोरेज, 40 वाट तक का Dolby sound output, Netflix, YouTube, Hotstar जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में H D M I port, U S B port, Bluetooth, WiFi जैसे कनेक्टिविटी फीचर के साथ में Google voice assistant, inbuilt Chromecast, game mode और आई प्रोटेक्शन जैसे फीचर भी मिल जाएंगे। नो डाउट दोस्तों इन सारे स्मार्ट टीवी में जो फीचर मिल रहे हैं इस प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत ही बढ़िया फीचर मिल जाते हैं। और इस सारे स्मार्ट टीवी की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहां से भी जाके इसके बारे में अच्छे से जान सकते हैं। और दोस्तों अगर आप अंडर 20,000 रुपीज में 15,000, 10,000, 8,000 या 5,000 रुपीज में बेस्ट स्मार्ट टीवी लेना चाहते हैं तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आपको आई बटन में वीडियो की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी जाके उन सारी वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कौन सा top 5 best 4K smart TV है जो आज के इस लिस्ट में आते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों आज के लिस्ट में जो पांचवें नंबर पे स्मार्ट टीवी आता है हिसेंस की तरफ से है, और इसमें जो फीचर दिए गए हैं वो बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं प्राइस रेंज के हिसाब से। हिसेंस गूगल स्मार्ट टीवी, अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 43 इंच की 4K ultra HD 10 bit A plus grade Dolby vision display, जिसमें 8 मिली सेकेंड का response time, 178 degree viewing angle, 64 bit quad core processor, Google TV operating system, 2 GB RAM, 16 GB storage, Mali G52 graphic processor, 24 watt का Dolby sound output, Netflix, YouTube, Hotstar, Amazon Prime जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में 3 HDMI port, 2 USB port, WiFi, Bluetooth, Ethernet जैसे कनेक्टिविटी फीचर के साथ में Google voice assistant, inbuilt Chromecast, game mode और 2 ईयर की वारंटी के साथ में 24,999 रुपीज़ में आता है। वैसे तो दोस्तों इस स्मार्ट टीवी में जितने भी फीचर मिलते हैं बढ़िया देखने को मिल जाते हैं, चाहे डिस्प्ले की बात करें, चाहे साउंड क्वालिटी की बात करें, कनेक्टिविटी फीचर की, सब कुछ आपको बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें आपको एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलता है, गूगल टीवी ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है, जो कि और भी बढ़िया बात है। लेकिन दोस्तों इसकी प्राइस जो है वो फीचर के हिसाब से थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लगी, इसीलिए आज की लिस्ट में पांचवें नंबर पर इसको रखा है। तो इसके बाद दोस्तों आज की लिस्ट में जो चौथे नंबर पर स्मार्ट टीवी आता है टीसीएल की तरफ से है, और इसमें भी आपको जो फीचर मिलते हैं बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप एक टीसीएल की तरफ से स्मार्ट टीवी लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं। और ये TCL P six hundred fifteen smart TV, अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 43 इंच की 4K ultra HD sixty hertz refresh rate वाली HDR ten plus certified A plus grade display, जिसमें 9.5 मिली सेकंड का response time, 178 degree viewing angle, quad core processor, Android operating system, two G B RAM, sixteen G B storage, Mali four seventy M P three graphic processor, twenty watt का dual stereo speaker, Netflix, YouTube, Amazon Prime, Android TV जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में three H D M I port, one U S B port, WiFi, Bluetooth जैसे कनेक्टिव फीचर के साथ में Google voice assistant, inbuilt Chromecast और टू ईयर की वारंटी के साथ में twenty one thousand nine hundred ninety rupees में आता है। दोस्तों इस स्मार्ट टीवी में ten bit H D R ten certified four K display मिल जाता है जो कि बहुत ही बढ़िया है। उसी साथ में जो इसमें आपको सारे कनेक्टिविटी फीचर मिलते हैं, जो इसमें वारंटी दी गई है, ये सब कुछ तो आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें आपको ट्वेंटी वाट का साउंड आउटपुट मिलता है जो कि स्टैंडर्ड क्वालिटी का है, थोड़ा और भी बेहतर हो सकता था। ओवरऑल दोस्तों अगर आपका बजट ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ है और उस बजट में आप एक best smart TV लेना चाहते हैं वो भी एंड्रॉइड, तब आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो बात करते हैं दोस्तों आज की लिस्ट में जो तीसरे नंबर पर स्मार्ट टीवी आता है वेस्टिंग हाउस की तरफ से है। तो अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है और उस बजट में आप एक best four K smart TV लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं। और ये Westinghouse U S D Android series smart TV. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें फोर्टी थ्री इंच की four K ultra H D sixty H refresh rate वाली H D R ten plus certified display जिसमें एट मिली सेकंड का response time, one seventy eight degree viewing angle, Cortex A fifty three quad core processor, Android nine Pie operating system, two G B RAM, eight G B storage, Mali four fifty M P three graphic processor, forty watt का sound output, YouTube, Hotstar, Amazon Prime, Oxygen Play जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में three H D M I port, two U S B port, WiFi, Bluetooth, Ethernet जैसे कनेक्टिविटी फीचर के साथ में Google voice assistant, inbuilt Chromecast और गेम मोड जैसे फीचर के साथ में वन ईयर की वारंटी भी मिल जाती है। प्राइस की बात करें twenty thousand four hundred ninety nine rupees में आता है। तो दोस्तों इस स्मार्ट टीवी को नंबर थ्री पे रखने का सबसे बड़ा रीजन है जो इसकी प्राइस है साढ़े बीस हज़ार के आसपास है और उस प्राइस रेंज पे दोस्तों आपको four K H D R ten plus certified display मिल रही है, उसी साथ में फोर्टी वाट का साउंड आउटपुट मिल जाता है और उसी साथ में जो सारे कनेक्टिविटी फीचर मिलते हैं वो भी बहुत ही बढ़िया है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट नहीं मिलता है और जो इसका स्टोरेज है वो भी एट जी बी का है, हालांकि आपको टू जी बी का रैम मिल जाता है। लेकिन दोस्तों जिस प्राइस रेंज पे आता है उस प्राइस रेंज के हिसाब से जो इसमें फीचर दिए गए हैं वो आपको बहुत ही जबरदस्त देखने को मिल जाते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आज की लिस्ट में जो दूसरे नंबर पर स्मार्ट टीवी आता है आईफोन कॉन की तरफ से है। तो अगर इस प्राइस रेंज पर आप एक 50 इंच डिस्प्ले वाला 4K smart TV लेना चाहते हैं जिसमें फीचर भी बढ़िया देखने को मिल जाए तब आप इसको ले सकते हैं। iFFALCON U sixty two series Google TV. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 50 इंच की 4K ultra H D sixty H refresh rate वाली H D R ten certified display जिसमें एट मिली सेकंड का response time, one seventy eight degree viewing angle, Cortex A fifty five quad core processor, Google TV operating system, two G B RAM, sixteen G B storage, Mali G thirty one M P two graphic processor, twenty four watt का Dolby sound output, Netflix, YouTube, Hotstar, Amazon Prime जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में three H D M I port, one U S B port, WiFi, Bluetooth, Ethernet जैसे कनेक्टिव फीचर के साथ में गूगल वॉइस असिस्टेंट और वन ईयर की वारंटी के साथ में twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees में आता है। तो इस स्मार्ट टीवी की सबसे अच्छी बात है दोस्तों कि इसमें आपको फिफ्टी इंच की फोर के डिस्प्ले मिलती है, वो भी एच डी आर टेन certified. उसी के साथ में जो साउंड आउटपुट मिलता है उसमें आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिल जाता है। जो सारे कनेक्टिव फीचर दिए गए हैं, जो वारंटी है, ये सब कुछ भी आपको बढ़िया देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों इस स्मार्ट टीवी के साथ में आपको वॉल माउंट नहीं मिलेगा, आपको टेबल स्टैंड मिल जाता है। तो आप एक छोटा सा मेजर काउंट कह सकते हैं। ओवरऑल दोस्तों अगर आप एक बिग डिस्प्ले वाला 4K smart TV लेना चाहते हैं इस प्राइस सेगमेंट में, तब आप इसको परचेस कर सकते हैं। तो फाइनली दोस्तों आज की लिस्ट में जो नंबर एक पे स्मार्ट टीवी आता है एसर की तरफ से है और इसमें जितने भी फीचर दिए गए दोस्तों सब आपको एकदम टॉप नॉच देखने को मिलते हैं। उसी के साथ में जो इसकी रेटिंग है वो भी बहुत ही जबरदस्त है। और ये Acer 4K smart Android TV. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें 43 इंच की 4K ultra HD sixty hertz refresh rate वाली HDR ten plus certified A plus grade display, जिसमें 6.5 मिली सेकंड का response time, 178 degree viewing angle, 64 bit quad core processor, Android 11 operating system, two G B RAM, sixteen G B storage, Mali G thirty one M P two graphic processor, thirty watt का Dolby sound output, Netflix, YouTube, Hotstar, Amazon Prime जैसे मल्टीपल सपोर्टिंग ऐप के साथ में three H D M I port, two U S B port, WiFi, Bluetooth जैसे कनेक्टिविटी फीचर के साथ में Google voice assistant, inbuilt Chromecast, eye protection और टू ईयर की वारंटी के साथ में twenty three thousand nine hundred ninety nine rupees में आता है। तो दोस्तों बात करें इस स्मार्ट टीवी की, इस स्मार्ट टीवी में जितने भी फीचर दिए गए हैं दोस्तों सब आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं। सबसे अच्छी बात है कि इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम मिलता है, उसी के साथ में एंड्रॉइड इलेवन पे आता है, जो रैम और स्टोरेज दिया गया है, जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो साउंड आउटपुट है। कहने का मतलब दोस्तों इस प्राइस रेंज पे इससे बेस्ट फीचर और इससे बेस्ट रेटिंग के साथ में कोई भी स्मार्ट टीवी नहीं आता है, इसीलिए आज की लिस्ट में नंबर एक पे है। तो दोस्तों ये थे आज के top five best 43 inch 4K smart Android TV जो आपको अंडर 25000 के प्राइजेस पे देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। ताकि दोस्तों वीडियो क्लास तक देखने के लिए।